हेलो साथियों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल ExamOri पर। साथियों, आज के इस वीडियो सेशन में हम बात करेंगे Allahabad high court APS final cut off के रिगार्डिंग। तो आप सभी का जो स्किल टेस्ट है वो हो चुका है, चाहे वो एपीएस हिंदी हो या फिर एपीएस इंग्लिश हो। आप सबने अच्छा परफॉर्म करने की कोशिश करी और बहुत सारे बच्चों ने किया भी, क्योंकि जिस हिसाब से पेपर आया था, जो बच्चों के रिव्यू मिले कि पेपर काफ़ी मतलब इजी आया था, बहुत डिफ़िकल्ट नहीं आया था, इजी आया था और उस हिसाब से लगभग सारे बच्चों ने अपना जो परफॉर्मेंस है वो अच्छा दिया है, चाहे हम हिंदी की बात करें चाहे हम इंग्लिश की बात करें। तो यहाँ पे थोड़ा सा सबसे पहली बात तो कि आप ये वीडियो को पूरा अंत तक देखिएगा, तभी आपको जो पूरा कॉन्सेप्ट है वो क्लियर होगा। अगर आपको लगता है कि वीडियो स्लो है तो आप इसकी स्पीड बढ़ा सकते हैं, लेकिन वीडियो को पूरा देखा करिए। तो चलिए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखिए, सबसे पहली बात कि आप सबको हम बता दें कि मैंने जो एपीएस का जो प्री का कट ऑफ बताया था कि 170 जाएगा जनरल का, और वैसा गया भी। 165 मतलब 170 65 ये मैंने कट ऑफ बताई थी, 175 बताई थी, तो इसके आसपास आपकी जो कट ऑफ है वो बनी है। 165 तक आपकी कट ऑफ गई है। हो सक जो आपकी एस सी एस टी की कट ऑफ है वो और भी कम गई है। तो मैंने जो कट ऑफ बताई थी, अभी भी आप वीडियो है जाके आप देख सकते हैं उस वीडियो पे, तो लगभग मैंने सारे वीडियो में आपकी आपको जो है ये वाली कट ऑफ बताई थी और सेम यही कट ऑफ प्री की गई थी। दूसरा कि मैंने आप सबको बताया था, आप बहुत सारे लोग टीचर्स यूट्यूब चैनल्स वाले कह रहे थे कि इसमें जो है कि सारे बच्चों का जो स्किल है वो कराया जाएगा। मैंने सिर्फ, आप देख सकते हैं पूरे यूट्यूब पे सिर्फ मेरा ही एक वीडियो होगा जिसमें ये बताया गया है कि नहीं, आपकी जो है पर्टिकुलर लिस्ट जारी की जाएगी 10 गुना बच्चों की, उस उन्हीं बच्चों का सिर्फ और सिर्फ वहाँ पे स्किल टेस्ट कराया जाएगा, और वैसा हुआ भी। खैर ये सब चीज़ें छोड़िए, अभी हम बात करेंगे फाइनल कट ऑफ के बारे में। तो मैंने जो एनालिसिस किया है बच्चों के माध्यम से, तो मैंने ये पाया है कि आप देखिए यहाँ पे ध्यान से देखिएगा कि जो नंबर 1 बच्चा है और जो लास्ट का, अभी हम मान लेते हैं इंग्लिश स्टेनो की बात कर रहे हैं, तो लास्ट वाला बच्चा है हाँ 540, यही है, ये नंबर 1 और ये 540वें नंबर का बच्चा है। तो इसके बीच का जो नंबर डिफरेंस है, इसके बीच का अगर हम नंबर डिफरेंस की बात करें तो वो है लगभग लगभग 22 से 25 नंबर का, 22 से 25 नंबर का, मतलब पहला रैंक और जो लास्ट का रैंक का बच्चा है, इन दोनों के बीच का जो डिफरेंस है वो लगभग लगभग 20 से बाईस, 20 से 25 नंबर का है।
अगर कोई बच्चा चाहता है कि मेरा जो सिलेक्शन है वो हो जाए, मतलब अंडर सिक्सटी आ जाए, क्योंकि आप सबको पता है कि अगर इंग्लिश की बात करें तो लगभग नौ गुना बच्चों को लिया गया है और हिंदी की बात करें तो लगभग छः गुना का, पाँच या छः गुना बच्चों को लिया गया है। तो अभी मैं बात कर रहा हूँ कि अगर आपको सिलेक्शन के लिए क्या चाहिए, तो देखिए पहले और पाँच सौ चालीसवें बच्चे के बीच में जो नंबर डिफरेंस है वो है बीस और पच्चीस नंबर का, बीस से पच्चीस नंबर का। तो ये गैप आपको फिलअप करना है। इस बार के पेपर में क्या गड़बड़ हो गया आप थोड़ा ध्यान से सुनिएगा, क्योंकि इस बार का पेपर आ गया ईजी। ईजी आने की वजह से जिस बच्चे की शॉर्ट हैंड थोड़ी ख़राब थी उसने भी लगभग उतना ही अच्छा प्रदर्शन किया और जिसकी बहुत अच्छी थी वो भी लगभग उतना ही अच्छा प्रदर्शन किया। दो चार नंबर का अंतर, पाँच नंबर का, दस नंबर का अंतर बस रहेगा, ज़्यादा अंतर नहीं रहेगा। जैसे अगर कोई एक सौ अड़तालीस पा रहा है तो जो थोड़ा कमज़ोर बच्चा होगा वो एक सौ बयालीस पाएगा, एक सौ चालीस पाएगा, यही अंतर रहेगा। मेरा जहाँ मानना है, हो सकता है किसी किसी को लग रहा है कि मैंने बहुत अच्छा किया है और हो सकता है उस, उसका बहुत ख़राब भी चला गया होगा। ऐसा होता है क्योंकि शॉर्ट हैंड है, इसमें ऐसी ऐसी चीज़ें आम बात हैं। आपने पिछले साल का भी वीडियो देखा, पेपर देखा था, उसमें सारे बच्चे लगभग फेल हो गए थे, सिर्फ एक बच्चा एक्स्ट्रा सीट से अधिक पास हुआ था शॉर्ट हैंड क्वालिफाई करने में। तो ये कह सकते हैं अनिश्चितता का खेल है शॉर्ट हैंड। खैर इस बार पेपर ईजी आया था तो हम ये नहीं कह सकते इस बार बहुत बच्चे पास होंगे, लेकिन बहुत सारे ऐसे बच्चों को लग रहा है कि मेरा पेपर बहुत अच्छा गया, लेकिन आप हकीकत में जब आपका रिज़ल्ट आएगा ना, आप उस समय देखेंगे कि जिनको लग रहा था कि मेरा एक सौ उनचास जाएगा, ऐसा एक आध दो चार दस बच्चों का छोड़िए, वो सब मतलब अच्छे बच्चे होते हैं, उनको मतलब उनका छोड़िए, उनको नेगलेक्ट करिए। जो बाकी सब बच्चे कहते हैं कि नहीं मेरा इतना इतना आएगा, उनका उतना हकीकत में नहीं आएगा, उनका एक सौ पैंतीस आएगा, उनका एक सौ चालीस आएगा। इस तरीके के मार्क्स आपको देखने को मिलेंगे जब आपका रिज़ल्ट आएगा। तो मुझे अब चूँकि आप सबने अपना एग्ज़ाम दे दे दिया है तो इसमें सिर्फ कहना मेरा इतना है कि अगर आपको लगता है कि आपने आपको अंडर सिक्सटी आना है तो आपको ये जो बीस पच्चीस नंबर का गैप है, जैसे मान लेते हैं किसी बच्चे का तीन सौ है, तीन सौ रैंक पे है, तो उसको क्या करना है, उसको लगभग पंद्रह से अठा पंद्रह नंबर का मान लेते हैं उसका गैप होगा पहले और तीन सौ रैंक के बीच का, तो उसको पंद्रह नंबर का गैप भरना पड़ेगा। उसको अंडर साठ में जाने के लिए बारह से पंद्रह नंबर एक्स्ट्रा लाने पड़ेंगे बाकी सब बच्चों से, मतलब उसको कम से कम एक सौ पैंतालीस नंबर। इस एक तरीके से समझिए कि जितने भी बच्चे हैं उसमें पाँच सौ चालीसों में से पाँच सौ चालीस बच्चे, अगर आपके स्किल में एक सौ पैंतालीस, खास करके मैं लास्ट वाले बच्चों, इस देखो अंडर सौ वालों की बात तो छोड़ दो, वो तो सिर्फ अगर एक सौ तीस प्लस पा जाएंगे तो उनका काम हो जाएगा, वो तो सिर्फ एक सौ पच्चीस प्लस तीस प्लस पा जाएंगे तो उनका तो काम हो जाएगा, क्योंकि उनका ऑलरेडी रैंक बढ़िया है। लेकिन जो लास्ट वाले बच्चे हैं उनको शॉर्ट हैंड में अच्छा करना पड़ेगा।
अब जैसे मैं 300 रैंक की बात, 300 से और 400 रैंक की वालों की बात करूं तो इनको कम से कम 145 से 145 नंबर लाना पड़ेगा। उनके ऊपर और जितने बच्चे हैं उनको और थोड़ा अच्छा नंबर लाना पड़ेगा, क्योंकि इस बार का पेपर था ना वो थोड़ा इजी आ गया था, तो इसकी वजह से थोड़ा सा दिक्कत हुई है। बाकी थोड़ा आगे पीछे हो सकता है, मैं बिल्कुल एग्जैक्ट नहीं कह सकता हूँ, लेकिन थोड़ा शॉर्ट हैंड का चीज़ खेल है तो इसमें थोड़ा आगे पीछे हो सकता है। लेकिन हाँ, जिस बच्चे ने बेहतर प्रदर्शन किया है और उसको उसका स्कोर जो है आ जाएगा एकदम लास्ट में है और एक सौ पैंतालीस अड़तालीस ला दे रहा है, अगर वो 145 प्लस ला देगा शॉर्ट हैंड में, तो कहीं ना कहीं उसकी संभावना जो है काफ़ी हद तक रहती है कि वो अंडर 60 में आ जाएगा और उसका जो फाइनल सिलेक्शन है वो हो जाएगा। क्योंकि अभी आप सबको लग रहा है कि बहुत ईजी गया ना, जब अभी काटेगा वो कैपिटल स्मॉल में, अभी आपका हाइफन में जब वो काटेगा, अभी आपकी स्पेलिंग तो चलो आप सबने ठीक किया होगा, ये दो चीज़ बहुत बहुत घटिया कटती है हाई कोर्ट के एग्ज़ाम में, मैं आपको बता दे रहा हूँ, कैपिटल स्मॉल और हाइफन वाला खेल ये बहुत तगड़ा होता है और बच्चे इस चीज़ को समझ नहीं पाते हैं। उनको लगता है मेरा पेपर तो बहुत अच्छा गया, लेकिन जब रिजल्ट आता है तो वही उनका पेपर सब ले डूबता है। तो बिल्कुल रिज़ल्ट का वेट करिए, लेकिन हाँ, जिनका रैंक ख़राब था, मतलब लास्ट में था, वो भी ज़्यादा परेशान ना हो। अगर उनका शॉर्ट हैंड में अच्छा गया ना तो उनको कोई कवर नहीं कर सकता है फिर उनका। हाँ, इस बार की डिमेरिट थोड़ी सी ये रहेगी, मैं मानता हूँ कि थोड़ा पेपर इजी हो जाने की वजह से जो शुरू के बच्चे हैं उनका चांसेस थोड़ा ज़्यादा रहेगा, क्योंकि ऑलरेडी उनका रैंक बढ़िया है और शॉर्ट हैंड में थोड़ा सा अच्छा कर लेंगे तो उनका अपने आप ही वहाँ पे सिलेक्शन हो जाएगा। तो ये रहा आपका पूरा का पूरा एनालिसिस, आप अपने हिसाब से देख लीजिए कि आपका शॉर्ट हैंड कैसा है। बाकी आप अब तो पेपर आपने दे ही दिया है, रिजल्ट का वेट करिए। इसी जो मैंने कट ऑफ बताई है लगभग इसी के आसपास। अगर आपको फाइनल कट ऑफ सुननी है तो मैं आपको बता दूं कि लगभग 400 में से आपको अगर, अ, 310, अगर आपने 310 स्कोर किया है, 310 प्लस स्कोर किया है, मतलब अगर 310 से लेके 315 तक का स्कोर किया है आपने, तो आपका सिलेक्शन हो जाएगा। थोड़ा आगे पीछे बढ़ेगा कट ऑफ, इसमें कोई दो राय नहीं है, लेकिन आपका अगर 315 नंबर है तो आप एकदम निश्चिंत हो जाइए, इतने पे आपका पूरा फाइनल सिलेक्शन हो जाएगा। इस डाटा को याद रखिएगा कि आपका जो सिलेक्शन है वो 315 प्लस नंबर पे एकदम फिक्स रहेगा, कोई चिंता नहीं, कोई चिंता की वाली बात नहीं है होगी। तो अगर आपके इतने बन रहे हैं तो आप बिल्कुल निश्चिंत हो जाइए, आपका सिलेक्शन श्योर है। चलिए, वीडियो अगर पसंद आती है, हाँ, आप सबसे जितने भी एपीएस वाले बच्चे हैं, आप सबसे एक शिकायत है भाई, सारे बच्चे जो है चैनल को सब्सक्राइब करते हैं, लेकिन आप एपीएस वाले बच्चे, आप सबके लिए मैं सबसे ज़्यादा मेहनत करता हूँ, लेकिन आप लोग जो है चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते हो भाई, ये तो गलत बात है ना। आपके लिए हम इतना मेहनत करते हैं तो आपका भी थोड़ा फ़र्ज़ बनता है। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। धन्यवाद।